11 नवेंबर से 17 नवेंबर के बेच घुजरी बाजार परिसर के शाम टॉकिस के पास थी एक कुरूशी वस्तों की दुकान पोर कर किसी अध्यात चोड़ों द्वारा पुलिस को सफलता प्राप्त हुई है पुलिस ने आरूपियों से चोरी हुई 95 पेटियां पुल की मत 6,4,400 रुपयों का माल जब्द किया है गोर तलब है कि अमरावदी गरामीन छेत्रों में बढ़ती चोरियों की घटनाओ को लेकर ऐसे घटनाओ पर अंकुष लगाने जिलागरामीन पुलिस अधिक्षक अभिनाश बारगर द्वारा अमरावदी गरामीन और परद्वारा पुलिस टेशन के अधिगारी सर्मचारियों का मारगदर्शन करती हुई तुचनाप रदार की थी इस मामले में पुलिस ने उन अध्याद चोरों के खिलाफ कलम 461, 388 के धारा के मुताबिक मामला कायम करती हुए क्विक एक्षन के तहट उन चोरों को पुत्यमाल सही धर दपोचा इस घटना में पुलिस ने शाकीप राजा उर्फ आमद अब्दुल उम्र तेईस साल मुहमद मुस्तकीन उर्फ गोलु मुहमद मुस्ताप योगेश उर्फ यास केला शिंगोले मुहमद मुस्ताप शेख हैदर विशाल विनोत पवार नामक इन आरोपियों को इरफ्तर कर यह कारवाई जिलाक रामेन पोलिस अधिक्षक अविनाश पारगण अपर पोलिस अधिक्षक शशिकान साथ उपविभागिया पोलिस अधिकारी पीजे अपदाघिरे इनके मार्गधर्शन वे थानेदार संतोष ताले उपणी रिक्षक मनोष कदम विनोत राउत प्रमोत जैसिंग चभान, गनेश पेलोकार, सचीन होले, कमलेश मूराई, दीपक राउत, विवेक ठाकरे, वैभव ठाकरे, शुभम मार्गड, नाधिम शेख, मंगेश फुकड, आदियो द्वारा की गई है पंकस साबु के साथ जैकुमार घीया विदर्भने उस्परत वाणा